हेलो friends, आज के वीडियो में हम एक बेहतरीन और शानदार wardrobe के डिज़ाइन देख रहे हैं। आप देख सकते हैं इसमें जो भी डिज़ाइन है वो लेटेस्ट डिज़ाइन है। तो friends, यदि आप चैनल पर नया है तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। आप देख सकते हैं इसमें कई सारे कलर्स का ऑप्शंस है जो ज़्यादा पॉपुलर है। तो friends, जब भी आप wardrobe बनाते हो तो आपको कुछ दो तीन पॉइंट्स का पता होना ज़रूरी है, ताकि आपको कोई ठेकेदार भी बेवकूफ़ ना बना सके और साथ में आप एक अच्छा शानदार wardrobe बना सके। तो friends, सबसे पहला पॉइंट जो आता है वो है पैसे को लेकर। तो आपको मटेरियल्स के क्या प्राइस है, wardrobe बनाने में कितना खर्चा आने वाला है, ये सभी चीज़ों का जानकारी होना ज़रूरी है। wardrobe बनाने के लिए इस्तेमाल करने वाला जो मटेरियल्स है उसके रेट वगैरह और उसमें जो भी है अदर टाइप्स के और क्वालिटी भी आते हैं, जैसे कि प्लाईवुड, MDF board. लेकिन इसके अंदर जो पॉपुलर मटेरियल्स है वो प्लाईवुड और MDF board है। प्लाईवुड जो है वो सबसे ज़्यादा ड्यूरेबल होती है। प्लाईवुड के अंदर भी कई क्वालिटीज़ आते हैं प्लाई, जैसे कि commercial ply, moisture resistant ply. तो आप मॉइस्चर रेसिस्टेंट प्लाई बनाएंगे तो वो बेहतरीन ऑप्शन होगा। और दूसरा जो मटेरियल आता है वो MDF यानी कि मीडियम डेंसिटी फाइबर बोर्ड। ये अच्छी क्वालिटी भी होती है और एक बजट फ्रेंडली भी ऑप्शन है आपके लिए। इसकी भी ड्यूरेबिलिटी अच्छी होती है, लेकिन प्लाईवुड के मुकाबले ये थोड़ी सी मीन्स इसकी क्वालिटी ड्यूरेबल कम होती है। ज़्यादा प्लाईवुड के साथ ही आप जाइए। इसमें जो प्लाईवुड के अंदर BWP plywood एक पॉपुलर है, ये एक कम्प्लीटली वाटरप्रूफ मटेरियल है। यदि इसमें कोई पानी भी लग जाए तो इसमें कोई प्लाई निकलने की या उसमें जो है सड़ने की कोई उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। और friends, जब भी आप wardrobe बनाते हैं तो सबसे पहले आप कलर कॉम्बिनेशन भी प्रॉपरली सिलेक्ट करके लेना, ताकि आपके जो बेडरूम्स में दूसरे भी फर्नीचर है उसके साथ मैच होना ज़रूरी है। जैसे कि आपका रूम का कलर, फर्नीचर वगैरह, ये सबके साथ मैच होना ज़रूरी है, ताकि आपका जो बेडरूम है और अच्छा से दिख सके। तो friends, यदि आपका रूम का कलर ज़्यादा लाइट है तो आप डार्क कलर के साथ जा सकते हो wardrobe के लिए। यदि आपका रूम में डार्क कलर्स है तो आप लाइट कलर्स चूज़ कीजिए। इसमें मैंने दोनों कलर्स के ऑप्शंस दिखाई है और साथ में इसमें sliding wardrobe भी है और दूसरा जो बाहर की तरफ खुलता है डोर्स, वो भी वार्डरोब्स मैंने इसमें अपलोड किया है। तो friends, यदि इसकी प्राइस की बात करें तो ये कम से कम आपको 800 रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से भी चार्ज होगा। ये डिपेंड होता है कि आप कौन से मटेरियल का इस्तेमाल कर रहे हो और कौन से एरिया में रहते हो। और इसका जो मेन मैक्सिमम जो है आपका ये 1600 तक भी जाएगा पर स्क्वायर फीट। यदि आप MDF board से बनाते हैं तो ये लगभग जो है आपका कॉस्ट 900 से लेकर 1000 रुपये पर स्क्वायर फीट होगा। और प्लाईवुड वाटरप्रूफ वाला बनाओगे तो ये 1200 पर स्क्वायर फीट भी लगेगा चार्ज आपका। तो friends, यदि आपका कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो या आप हमें कांटेक्ट भी कर सकते हो मेरे मेल आईडी के थ्रू। और फ्रेंड, तीसरा और एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है, जैसे कि अब यदि आपका जो है साइज़ जो अगर यदि आप रूम में अगर छोटा साइज़ है तो आप बड़ा wardrobe मत बनाइए, क्योंकि आपका जो रूम है और छोटा दिखने लगेगा और कंजेस्टेड भी लगेगा। तो आप जो यदि अगर आपका रूम साइज़ छोटा है लेकिन आपको ड्रॉवर्स में स्पेस ज़्यादा चाहिए तो आप एक आपका जो ड्रॉवर है फ्रॉम नीचे से लेके जो ग्राउंड से लेके सीलिंग तक आप wardrobe बना सकते हो। तो उसमें क्या है, ज़्यादा आपका स्पेस भी आपको अवेलेबल होगी wardrobe के अंदर, और जो आपका साइज़ भी वो आपका रूम में कम लगेगा साइड में। तो ज़्यादा हाइट वाला wardrobe बना के लेना। तो friends, यदि आप और सवालों को आप मेरे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो या मेरे कॉन्टैक्ट मेल आईडी के थ्रू भी आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो friends, यदि आप चैनल पर नए हैं तो